Hello my dear students, welcome to my channel alpha knowledge box. इस वीडियो में आज हम एनसीईआरटी हिंदी कक्षा 1 सारंगी के इकाई 2 को शुरू करने वाले हैं। यहाँ पर पाठ 5 से पहले दो पाठ और हैं। पहला है कविता मुर्गा बोला कुकडू-कूँ और दूसरा है गिलहरी की कहानी। अगर अभी तक आपने इकाई 1 के पाठ 1, पाठ 2, पाठ 3 और पाठ 4 की वीडियोस को नहीं देखा है तो इन सभी वीडियोस की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी या फिर चैनल के प्लेलिस्ट Class 1 hindi से आप इन वीडियोस को देख सकते हैं। इकाई 2 का नाम है जीव जगत। इस इकाई में जितने भी पाठ हैं वो जीवों से संबंधित हैं। खेल गीत मुर्गा बोला कुकडू-कूँ, ये एक कविता है जिसे आपको पढ़ना है और इसे याद करना है। यहाँ पर कोई भी प्रश्न उत्तर नहीं है। चलिए कविता को पढ़ते हैं। मुर्गा बोला कुकडू-कूँ, चल मेरे भैया रुकता क्यों। इस लाइन का इस लाइन से कोई संबंध नहीं है, केवल तुकांत शब्द को आपस में मिलाया गया है। इस कविता को केवल आपको पढ़ना है। चलिए इन कड़ियों को फिर से पढ़ते हैं। मुर्गा बोला कुकडू-कूँ, चल मेरे भैया रुकता क्यों। कुत्ता भौंके भौं भौं भौं, अटकी गाड़ी पौं पौं पौं। बकरी आई बिल्ली आई, मे मे आई म्याऊं म्याऊं आई, धक्की गाड़ी धौं धौं धौं, चल दी गाड़ी पौं पौं पौं। चलिए कविता को एक बार और पढ़ते हैं। मुर्गा बोला कुकडू-कूँ, चल मेरे भैया रुकता क्यों। कुत्ता भौंके भौं भौं भौं, अटकी गाड़ी पौं पौं पौं। बकरी आई बिल्ली आई, मे मे आई म्याऊं म्याऊं आई, धक्की गाड़ी धौं धौं धौं, चल दी गाड़ी पौं पौं पौं। इसी तरह से आप इस पूरी कविता को 2 से 3 बार पहले पढ़िए और फिर उसके बाद लर्न करिए, याद करिए। अगला है चित्र और बातचीत, गिलहरी की कहानी। यहाँ पर कुछ चित्र दिए हुए हैं। पहला ये है, दूसरा चित्र ये है, तीसरा चित्र ये है, चौथा चित्र ये है। इन चित्रों को देखकर आपको आपस में बातचीत करनी है, यानी एक कहानी बनानी है। चलिए सबसे पहले इस चित्र को देखते हैं। ये एक जंगल का चित्र दिखाई दे रहा है। यहाँ पर नदी बह रही है, इसके अंदर एक मगरमच्छ है, एक छोटी सी इल्ली बैठी हुई है, दो चिड़ियाँ उड़ रही हैं, दो पेड़ हैं, एक पेड़ से इस तरह से इसकी जड़ लटकती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पर कुछ फल भी पड़े हुए हैं। एक गिलहरी यहाँ पर बैठी हुई है और एक वाइट कलर की, सफ़ेद कलर की गिलहरी यहाँ पर है। ये शायद इसका बच्चा है और ये गिलहरी का घर है। बच्चा शायद माँ से बिछड़ करके नदी के इस पार आ गया है और ये दोनों शायद कुछ उपाय सोच रहे हैं। इन चित्रों के बारे में आप बातचीत इस तरह से कर सकते हैं या इसकी कहानी इस तरह से बना सकते हैं कि एक जंगल था, उसमें एक नदी थी जिसमें एक मगरमच्छ था। एक गिलहरी उसी के किनारे रहती थी, उसके साथ उसका बच्चा भी रहता था। एक दिन किसी कारण ये बच्चा गिलहरी से बिछड़ जाता है और ये दोनों उपाय सोचने लगते हैं कि किस तरह से ये बच्चा गिलहरी के पास आ जाए।
इसके लिए ये पेड़ की जड़ और इनके फल का प्रयोग करते हैं। बच्चा पेड़ की जड़ से फल को बांध करके अपनी माँ की तरफ फेंकता है और माँ इसे पकड़ने की कोशिश कर रही है। इस चित्र में गिलहरी का बच्चा और गिलहरी पेड़ की जड़ को टाइट करके, कस करके पेड़ के तने में बांध देते हैं। ये सब करते हुए मगरमच्छ बड़ी लालच से बच्चे को देख रहा है। यहाँ पर एक चिड़िया और एक इल्ली भी ये सब कुछ देख रही है। अब बच्चा सोचता है कि इस जड़ को बांध तो दिया है, लेकिन नदी के इस पार कैसे आए। इसलिए माँ उसे बताती है कि तुम्हारे गले में एक मफलर बना हुआ है, उसकी सहायता से तुम धीरे-धीरे इस पार आ जाओ। इस तरह से बच्चा अपने गले से मफलर को निकाल करके इस जड़ पर धीरे-धीरे सरकाते हुए माँ के पास आ जाता है और मगरमच्छ देखता रह जाता है। चित्रों के अनुसार पूरी कहानी इस प्रकार से है। एक जंगल था, उसमें एक नदी बहती थी जिसमें मगरमच्छ रहता था। उसी नदी के किनारे एक गिलहरी अपने बच्चे के साथ रहती थी। एक बार बच्चा गिलहरी से बिछड़कर नदी के दूसरे किनारे पर रह गया। दोनों एक दूसरे के पास आने का उपाय सोचने लगे। नदी के दोनों किनारों पर पेड़ थे, पेड़ से जड़ लटक रही थी। गिलहरी के बच्चे ने एक फल को जड़ से बांधकर उसे नदी के दूसरी तरफ फेंका। मगरमच्छ बड़ी लालच से बच्चे को देख रहा होता है। उधर गिलहरी ने उसे पकड़कर तने से बांध दिया। गिलहरी के बच्चे ने भी ऐसा ही किया। दोनों ने अपनी अपनी तरफ से पेड़ के साथ जड़ को कसकर बांध दिया। अब बच्चा उस तरफ कैसे जाए, दोनों सोचने लगे। बच्चे की माँ ने उसे समझाया कि वह अपने मफलर की सहायता से मेरे पास आ सकता है। ये सब इल्ली और चिड़िया भी देख रहे हैं। बच्चे ने अपनी माँ की बात तुरंत मान ली। उसने अपने गले में डले हुए मफलर को उतारा और उसकी सहायता से झूलते हुए अपने घर की तरफ चल पड़ा। मगरमच्छ मुंह ताकता रह जाता है। गिलहरी अपने बच्चे को अपनी तरफ आते देखकर बहुत खुश हुई। चलिए अब इसकी वर्कशीट को देखते हैं। ये आपके पाठ में नहीं दी हुई है, एक्स्ट्रा मैंने लिया है। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्नों के सही उत्तर के सामने सही का चिन्ह लगाओ। पहला प्रश्न है, गिलहरी नदी किनारे किसके साथ रहती थी? पहला ऑप्शन बच्चे के साथ, दूसरा मगरमच्छ के साथ, तीसरा हाथी के साथ और चौथा अकेली। गिलहरी अपने बच्चे के साथ नदी के किनारे रहती थी, इसलिए सही उत्तर है बच्चे के साथ। दूसरा प्रश्न है, गिलहरी का बच्चा किससे बिछड़ गया? नदी से, अपनी माँ से, रस्सी से या हाथी से? तो गिलहरी का बच्चा अपनी माँ से बिछड़कर नदी की दूसरी साइड चला गया था, इसलिए सही उत्तर है दूसरा, अपनी माँ से। तीसरा प्रश्न है, गिलहरी के बच्चे ने गले में क्या पहना हुआ था? मफलर, रस्सी, तावीज़ या माला? गिलहरी के बच्चे ने अपने गले में मफलर बांध रखा था, जिसकी सहायता से उसने नदी को पार किया था, इसलिए सही उत्तर है पहला, मफलर। अगला प्रश्न है, किस चीज़ को गिलहरी और उसके बच्चे ने पेड़ के तने के साथ बांधा? जड़ को, नदी को, मफलर को, बादल को।
गिलहरी और उसके बच्चे ने पेड़ की जड़ को तने से बांधा था, जिसके सहारे वो दूसरे साइड गया था, इसलिए सही उत्तर है पहला जड़ को। अब आपको एक, दो, तीन और चार प्रश्नों का उत्तर हाँ और ना में देना है। पहला प्रश्न है, एक मगर नदी में रहता था। नदी में एक मगर बिल्कुल रहता था, यहाँ पर आप हाँ में सही का निशान लगाएंगे। दूसरा है, क्या बच्चा अपनी माँ से मिल पाया? बच्चा अपनी माँ से मिल पाया था, उसने जड़ की सहायता से नदी पार कर ली थी, इसलिए आप यहाँ पर हाँ में सही का निशान लगाएंगे। अगला है, मगर ने गिलहरी के बच्चे को खा लिया। मगर ने गिलहरी के बच्चे को नहीं खाया था, क्योंकि उसने पेड़ की जड़ और मफलर की सहायता से नदी पार कर ली थी, इसलिए यहाँ पर आप ना में सही का निशान लगाएंगे। अगला प्रश्न है, गिलहरी से बिछड़कर बच्चा नदी के दूसरे किनारे पर रह गया। बच्चा दूसरे किनारे पर नहीं रह गया था, उसने नदी पार कर ली थी, इसलिए यहाँ पर उत्तर हो जाएगा ना। दूसरा प्रश्न है, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा करो। पहला है, गिलहरी का एक खाली स्थान था, सपना या बच्चा, यहाँ पर सही उत्तर होगा बच्चा। दूसरा खाली स्थान है, बच्चे ने गिलहरी की तरफ एक खाली स्थान फेंकी, जड़ या मूंगफली। बच्चे ने गिलहरी की तरफ एक जड़ फेंकी थी, इसलिए यहाँ पर जड़ हो जाएगा। अगला है, बच्चा गिलहरी के पास खाली स्थान का प्रयोग करके आ गया, लाठी का या मफलर का, तो यहाँ पर सही उत्तर हो जाएगा मफलर का। अगला खाली स्थान है, दोनों पेड़ों के बीच में खाली स्थान थी, खाई या फिर नदी, तो दोनों पेड़ों के बीच में थी नदी, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा नदी। अंतिम खाली स्थान है, अपने बच्चे को पाकर खाली स्थान बहुत खुश हुई, औरत या फिर गिलहरी। पूरी कहानी में गिलहरी की बात की गई है, इसलिए यहाँ पर हो जाएगा गिलहरी। अपने बच्चे को पाकर गिलहरी बहुत खुश हुई। This is the end of video. Thanks for watching.